आज मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी की आम आदमी पार्टी विधायक दल के साथ मीटिंग थी और उसमें लगबग सभी विधायकों ने अपनी अपनी बात मुख्यमंत्री जी के सामने रखी मोटे तोर पे ये बात थी की भारतिय जनता पार्टी को अगर किसी पार्टी से समस्या है तो सबसे ज़ादा आम आदनी पार्टी से है जितने मुकद में आम आदनी पार्टी के विधायकों पे हुए आम आदनी पार्टी के मंत्रियों पे हुए और जिस तरीके से अब आम आदनी पार्टी के मुक्खे मंत्री अरविंद केजरिवाल जी को गिरफतार करने की तयारी है साफ है कि अगर भार्टीय जन्ता पार्टी और प्रधान मंत्री जी को किसी से डर है सत्ता का तो वो अरविंद केजरिवाल है और वो चाहते हैं किसी तरीके से डिल्ली की सत्ता से अरविंद केजरिवाल को हटाया जाए इलेक्शन लड़के देख लिए तीन तीन चुनाओं के अंदर भार्टीय जन्ता पार्टी हार चुकी है अब वे बात जान चुके हैं कि अगर अरविंद केजरिवाल को सत्ता से हटाना है तो चुनाओं लड़के तो भार्टीय जन्ता पार्टी नहीं हरा सकती अरविंद केजरिवाल को शडेंत्र करके सत्ता से हटाया जा सकता है और आम आदमी पार्टी के विधायकों ने एक-एक करके लगबग सब ने एक बात अरविंद केजरिवाल जी को कही कि अक्सर ये होता है कि अरविंद केजरिवाल जी के उपर अलग-अलग तरीके से दबाव बना के उनके उपर एक प्रेशर बनाया जाता है कि अब तो अर्विंद केजरिवाल जी को गिरफ्तार कर लिया अब दिल्ली की सत्ता कैसे चलेगी अब तो मुख्य मंत्री जी को इस्तीफा देना पड़ेगा एक-एक विधायक ने अर्विंद जी को हाथ जोड़ के कहा है कि भारतिय जन्ता पार्टी और प्रधान मंत्री तो चाहते हैं कि आप इस्तीफा दो और आपकी सत्ता ली जाए कुछ भी हो जाए चाहे जमीन से चले चाहे आस्मान से चले चाहे पाताल से चले चाहे जेल से चले चाहे पुलिस कस्टडी से चले चाहे जुडिशल कस्टडी से चले अर्विंद केजरिवाल ही दिल्ली की सरकार चलाएंगे क्योंकि mandate अर्विंद केजरिवाल जी का है हम लोगों ने गली-गली जाके वोट अर्विंद केजरिवाल जी के लिए मांगा है मुक्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी बने सरकार अर्विंद केजरिवाल जी सलाए ये mandate ये आशिरवाद दिल्ली की जनता ने सिर्फ और सिर्फ श्री अर्विंद केज्रिवाल जी को दिया है और इस मेंडेट के साथ खिलवार करना या धोका देने का हक जो है किसी को नहीं है मेरी कई लोगों से बात हुई कॉंस्टिटिशनल एक्सपर्ट से भी बात हुई आज तक के इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ कि एक सिटिंग चीफ मिनिस्टर को आप एक ट्राइल के बहाने जेल में डाल दें कन्विक्शन होती है एक अलग बात है कानून के अंदर और सम्विधान के अंदर है siis कोई प्रावधान नहीं है कि स्केव दिल्ले के या किसी भी राज्ये की जनता का जो अधिकार है जो उनकी fundamental right है right to vote, right to elect, right to elect a government, right to elect a popular chief minister इसको आप challenge कर सकें ये अधिकार जनता का है किसी सम्विधान की धारा में इस अधिकार के उपर कोई ऐसा अंकुष नहीं है कि मुख्यमंत्री जी को अगर trial के बहाने जेल में रखा जाए तो आप उनको इस्तीफा दिलवाएंगे इसलिए हम सब लोगों ने मुख्यमंत्री जी से कर्बत निवेदन किया है कि जैसे भी हो अफसर आएंगे जेल में हम कैबिनेट कुलीक से हम लोग बहुत खुश रहेंगे अर्विन जी जब बुलाएंगे हम लोग जाएंगे और मुझे लगता है जैसा महौल है बहुत जल्दी हम असली में जाएंगे कोई बहुत ज़रा देर नहीं है जिस तरीके की तैयारिया प्रदान मंत्री कर रहे हैं जल्दी बाकी कैबिनेट कुलीक्स भी मुख्य मंत्री जी के साथ जेल में जाएंगे तो सकता है आतिशी जेल नंबर तू में हो मैं जेल नंबर वन में हूँ कोई जेल नंबर सिक्स में हो तो जब कैबिनेट मीटिंग होई करेगी तो आ जाए करेंगे एक साथ कैबिनेट की मीटिंग करेंगे कैबिनेट का फैसला करेंगे मुख्य मंत्री जी को जब जरूरत होई करेंगी तो अफसरों को बुलाएंगे, मीटिंग करेंगे, फैसला किया जाएगा और हमारे विधायक साथी जो बाहर रह जाएंगे, जितने भी, वो लोग उस फैसले को बाहर कार्यानवित करेंगे, दिल्ली के लोगों के काम मुख्यमंत्री जी रुकने नहीं देंगे, मैं अब आतिशी जी से कहूं अर्विंद केज लिवाल जी को दिल्ली की जनता की राय बताई, हम सबने उनको बताया कि हम जिस गली में जाते हैं, जिस पार्क में जाते हैं, जिस और डबल्यूस मिलने जाते हैं, आज सब के जबान पे सिर्फ एक चीज़ है, कि मोधी सरकार ने अब आम आदमी पार्टी के साथ अती कर दी है, सब ये कह रहे हैं कि बार बार अगर केस होता है, अगर अरेस्ट होता है, तो आम आदमी पार्टी वालों का ही होता है, पहले विधायकों को अरेस्ट कर रहे थे, फिर मंत्रियों को अरेस्ट करने लग गए, फिर हमारे सांसदों को अरेस्ट करने लग गए और अब भारतिय जनता पार्टी के नेता अर्विंद केजरिवाल जी को भी जेल भेजने की धंकियां दे रहे हैं लेकिन आज दिल्ली की जनता देख रही है कि वह एक आदमी जो दिन रात उनके लिए काम करता है उसके साथ अतिवाद हो तो सभी विधायकों ने अर्विन केजरिवाल जी को एक ही सुर में बात कही है कि चाहे मोधी सरकार शडियंत्र रच के उन्हें तिहाड के अंदर डाल दे लेकिन फिर भी हम सब ने आगरे किया है कि वो अपना इस्तीफा ना दे क्योंकि आखिर कर लोगों ने वोट किसी अर्विन केजरिवाल को दिया है और किसी जूटे शडियंत्र से हम दिल्ली की जनता का ये भरोसा नहीं छूटने पेंगे चाहे कितने दिन भी मोधी सरकार अर्विन केजरिवाल जी को जेल में रखने की कोशिश करे दिल्ली की लोगों ने उनको मुख्यमंत्री चुना है वो जेल से ही दिल्ली के लोगों के मुख्यमंत्री रहेंगे. हमने ये भी डिसकस किया कि हम कोट जाएंगे और कोट से परमिशन लेंगे के कैबिनेट की मीटिंग्स जेल के अंदर हो सके. जरूरत होगी तो सारे अफसर जाएंगे वहाँ पर, जरूरत होगी तो हम वहाँ पर कैबिनेट की मीटिंग की फाइल्स लेके जाने की परमिशन कोट से लेंगे दिल्ली की सरकार जेल से चलाएंगे अर्विंद केजरीवाल और जेल से भी दिल्ली की जनता के कामों को रुकने नहीं देगे ये सारी बात होने के बाद मुख्यमंतरी अर्विंद केजरीवाल जी ने कहा है कि वो विधायकों से बाचीत के बाद अभी दिल्ली में जो आम आदमी पार्टी के काउंसलर्स हैं उनसे भी चर्चा करेंगे पंजाब के मुख्यमंतरी पंजाब के विधायकों से भी चर्चा करेंगे देश भर में जो आम आदमी पार्टी का संगठान है उससे चर्चा करेंगे और विचार करेंगे इस प्रस्ताव पर जो दिल्ली के विधायकों ने दिया है एक बात मैं और कहना चाहता हूं बहुत सारे लोग इस पर प्रश्ण भी करते हैं और आज दिल्ली में बहुत चर्चा है इस चीज की मैं पूरे सम्मान के साथ कहूंगा न्याययले के लिए कि पूरी मनी शिशोदिया जी की बेल के दौरान मननिय न्यायधीस जी ने जब-जब E.D. से मनी ट्रेल के बारे में पूछा बार-बार पूछा पैसा कहां आया मनी शिशोदिया जी के पास पैसा कैसे आया मनी शिशोदिया जी के यहां क्या मिला मनी ट्रेल का क्या एविडेंस है जो गवाही तुम दिखा रहे हो वो तो आरोपियों की गवाही है वो दो मिनट भी ट्रायल में नहीं टिकेगी सब पत्रकारों ने और पूरी देश की जनता ने वो ट्राइल सुनी है, अकबारों के माध्यम से पड़ी है एक भी मनी ट्रेल के सवाल का जवाब E.D. के वकील सुप्रीम कोट को नहीं दे पाए ये मैटर अफ रिकॉर्ड है, ये दर्ज है इतिहास में मगर उसके बावजूद जिस तरीके से मनीज जी की बेल डिनाए हुए है ये बहुत दुर्भाग्यपूर है और हमको इसका बहुत खेद है देखें इससे पहले जो उधारण है वो कन्विक्शन के बाद किसी के उपर आरोप साबित होने के बाद सजा के बाद किसी मुख्यमंत्री के जेल के जो है उधारण है किसी मुख्यमंत्री को अंडर ट्राइल इस तरीके से भेजने के उधारण भी कम है और मुझे नहीं लगता कि सम्विधान के अंदर इसकी कोई दिक्कत है और आतिशी जी ने जैसे बोला अगर जरूरत पड़ेगी तो जैसे मनी शिशोदिया जी को जरूरत पड़ती है कई बार वो अपने MLA फंड वगेरे की जो फाइले हैं उनको साइन करके बेजते हैं इसी कंच साइ नदर झालय से इसकी करके हैं लोड़ोषो पोले से फृट खोड़़ोगे ही कॉरआच झालय साइब सेची के ढ़िए प्लॉबड़おいων का भ्लॉब़ूबब यक करके लोगार है